दोस्तों अगर आप डिप्लोमा Polytechnic Electrical Engineering के 6th सेमेस्टर यानी कि final Year के स्टूडेंट हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको electrical design drawing and estimating second subject का कुछ very very most important question को बताने वाला हूँ, जो आपके BTEUP बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। दोस्तों मैं आपको जितना क्वेश्चन बताऊंगा इस वीडियो में, अगर आप इस वीडियो में से फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन भी अच्छे तरीके से तैयार कर लेते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट अपने सेमेस्टर एग्जामिनेशन में बेहतर से बेहतर नंबर गेन कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों हम एक एक करके सारे क्वेश्चन को देखते हैं जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, जिसमें क्वेश्चन नंबर वन है हमारा पाइप अर्थिंग या प्लेट अर्थिंग का सचित्र वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा निम्न की व्याख्या कीजिए, जिसमें पहला है सब स्टेशन के मुख्य सहायक उपकरण को बताइए और दूसरा है ओवरहेड लाइनों में लगने वाला उपकरण को समझाइए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा स्टार डेल्टा स्टार्टर की पावर वायरिंग तथा कंट्रोल वायरिंग का डायग्राम बनाइए। तो दोस्तों इसमें आपका स्टार डेल्टा स्टार्टर तथा पावर वायरिंग का कंट्रोल वायरिंग का डायग्राम बना के समझाना है। दोस्तों अगर आप सिर्फ क्वेश्चन में डायग्राम बना देते हैं और उसके बारे में अगर कुछ भी नहीं जानते हैं, थोड़ा बहुत भी एक्सप्लेन करके लिख देते हैं तो आप काफी बेहतर नंबर गेन कर पाएंगे अपने सेमेस्टर एग्जामिनेशन में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार जो हमारा है सर्विस मेंस से आप क्या समझते हैं, जीआई पाइप सेवा संयोजन का सचित्र वर्णन कीजिए। दोस्तों इसमें आपको सर्विस मेंस के बारे में बताना है, जीआई पाइप क्या होता है, सेवा संयोजन को थोड़ा सा इसमें एक्सप्लेन करके लिख देना है। अगर आप अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके लिखेंगे तो काफी बेहतर नंबर गेन कर पाएंगे अपने सेमेस्टर एग्जामिनेशन में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पांच है हमारा सब स्टेशन के सभी प्रकारों की सचित्र व्याख्या कीजिए। तो इसमें आपको सब स्टेशन जितने प्रकार के होते हैं जैसे पोल माउंटेन सब स्टेशन, इन सब के बारे में आपको समझाना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है इलेवन के भी सब स्टेशन का सिंगल डायग्राम बनाइए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है भू प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले द्रव कौन से हैं तथा इसे किस प्रकार कम किया जाता है, इसके बारे में बताइए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा एक सिरों पर इलेवन के भी पचास हर्ट्ज एक किलोमीटर लाइन के लिए चार मीटर ऊंचे स्टील पोल तथा ए सी एस आर तार छह सौ बारह पॉइंट फाइव नाइन एम एम लगाना है, सामान की सूची तथा व्यय की गणना कीजिए। तो दोस्तों ये आपका इंटरनल वायरिंग का क्वेश्चन है। आपको मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए पिछले वीडियो में मैं स्टेप बताया हूँ, उस स्टेप को फॉलो करके आप इस क्वेश्चन को इजी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो जाकर उसे देखिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा एक स्वच्छ चित्र की सहायता से भारतीय विद्युत मानक के अनुसार वितरण लाइन से उपभोक्ता तक की व्यवस्था को समझाइए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन है अंडरग्राउंड लाइन के मुख्य अवयवों का उल्लेख करते हुए प्रत्येक की उपयोगिता बताइए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा एक दो मंजिला मकान को पाँच किलोवाट का सिंगल फेज सर्विस कनेक्शन लेना है, सर्विस पोल की दूरी पच्चीस सेंटीमीटर है, इसमें लगने वाले मटेरियल के लिस्ट का एस्टिमेशन बताइए। तो आपका ये क्वेश्चन में इंटरनल वायरिंग का क्वेश्चन है, आपको इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करने के लिए स्टेप को फॉलो करना होगा, जिस स्टेप का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप उसे वहां से जाकर देख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो हमारा है इंटरनल वायरिंग से संबंधित इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल का उल्लेख कीजिए। बीस गुणे दस गुणे पाँच सेंटीमीटर के एक ड्राइंग हॉल में लाइट फैन की उचित व्यवस्था हेतु आने वाले खर्च का एस्टिमेशन कीजिए, आवश्यकता के अनुसार आंकड़ा मान लीजिए। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां पे मैंने इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल का वीडियो में एक स्पेशल वीडियो बनाया हूं, आप वहां से जाकर देख सकते हैं अगर आप नहीं जानते हैं तो।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर 14 हमारा है, पावर वायरिंग स्थापना के सामान्य नियमों को समझाइए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 15 है, सब स्टेशन पर संस्थान के लिए मुख्य उपकरण व सहायक उपकरण पर टिप्पणी लिखिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सब स्टेशन के संस्थान पर मुख्य उपकरण पर टिप्पणी लिखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 16 जो हमारा कह रहा है, भवन के अंदर स्थित डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन हेतु आवश्यक सामग्री की सूची बनाइए। तो यहाँ पे आपको सूची बनाना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 जो हमारा है, निम्न पर टिप्पणी लिखिए। तो दोस्तों इसमें से आपको तीन चार टिप्पणी अगर आप लिख लेंगे तो आप काफ़ी बेहतर नंबर गेन कर पाएंगे अपने सेमेस्टर एग्जामिनेशन में। दोस्तों वैसे तो यहाँ पे मैं आपको 10 टॉपिक दे रहा हूँ, इसमें से आपको तीन ही चार टॉपिक पूछेगा, तो आप इन सारे को अच्छे तरीके से देख लीजिएगा एक बार, इसमें से कोई ना कोई जरूर पूछेगा। इसमें पहला है सपोर्ट, दूसरा है स्टे सीट्स, तीसरा है क्रॉस आर्म, चौथा है लाइटिंग अरेस्टर, पांचवा है क्लैम्प्स, छठवां है डेंजर प्लेट, सातवां है कंडक्टर्स, आठवां है बर्ड गार्ड और नौवां है जंपर्स। तो इन सारे में से किसी ना किसी पे आपको टिप्पणी लिखने के लिए आ सकता है, तो आप सारे को एक बार देख लीजिएगा अच्छी तरीके से। तो दोस्तों अगर आप इन सारे क्वेश्चन में से अगर 50% क्वेश्चन भी अच्छे तरीके से तैयार कर लेते हैं तो मैं 100% गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आप काफ़ी बेहतर नंबर गेन कर पाएंगे अपने सेमेस्टर एग्जामिनेशन में। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि electrical design drawing and estimating second subject से रिलेटेड वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please like and subscribe this channel. Thanks for watching video. मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।